आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपके फोन में फेस्बुक पर कोई मैसेज या फिर नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर आपको पता नहीं चलता है तो यह प्रॉबलम कैसे ठीक करें तो इसके लिए आप अपने फोन की सेटिंग्स ओपन करिए और नी नीचे आएए नीचे आकर आएगा एपस इस पे किलिक करिए उसके बाद उपर मैनेज एपस पे किलिक करिए और ये मैनेज एपस आपके फोन में एप मैनेजर नाम से हो सकता है तो अब आपके फोन के सारे एप आ चुके हैं उसके बाद नीचे आएए नीचे आकर आएगा Facebook कुछ इस तरीके से देख सकते हैं तो यहाँ पर उसके बाद अब Facebook पर किलिक करिए किलिक करने के बाद यहाँ पर आएगा नीचे notification नोटिफिकेशन पर किलिक करिए और इस पर किलिक करने के बाद उपर आएगा show notification या फिर allow notification अगर आपका यह चालू नहीं है यहाँ से तो इसे चालू करिए और यह जो नीचे option आ रहे हैं इन सारे option को चालू करिए अब उसके बाद आप यहाँ से बहार आ सकते हैं और अगर उसके बाद भी notification नहीं आ रहा है यानि कि फिर से problem आ रही है तो अब Facebook ओपन करिए ओपन करने के बाद उपर T-Line पर किलिक करिए नीचे आकर आएगा Settings and Privacy इस पर किलिक करिए उसके बाद Settings आएगा इस पर किलिक करिए अब यहाँ पर आने के बाद आएगा नीचे notification तो notification पर किलिक करिए उसके बाद अब यहाँ पर काफी सारे option आएंगे तो 1-1 करके चैक करिए जैसे कि सबसे पहले कमेंट्स आएगा इस पर किलिक करिए अगर आपका यहां से ये तीनों जो ऑप्शन है ये चालू नहीं है तो इन तीनों को चालू करिए और उसके बाद बैक आईए अब टैकस आएगा इस पर किलिक करिए यहां पे इन तीनों को चालू करिए तो इसी तरीके से एक एक करके सारे option चेक करिए अगर कोई बंद है तो इस तरीके से आपको चालू करना है तो यह जो नीचे तीनों आ रहे हैं इन तीनों को जरूर से चालू करना है यह allow notification on करने के बाद और अब उसके बाद आपको facebook message या फिर notification से related कोई problem नहीं आएगी तो इस तरीके से आप इसे ठीक करें विडियो पसंद आई तो इस विडियो को like जरूर करें